FREE FIRE में एक नया रोल क्रिएट हो चुका है जो एक सपोर्टर से कम है, एक मेडिक से बढ़ करके है, जिसका नेम है रिवाइवर, या फिर मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलूं तो सेवियर। जी हाँ, ये एक ऐसा रोल है जो करंट मेटा और प्रीवियस मेटा और आने वाले दो तीन मेटास के अंदर भी सेम रहने वाला है। मतलब आने वाले तीन चार महीने तक आप इसका पूरा मजा ले सकते हो, पूरा फायदा उठा सकते हो। और अगर आप एक्सट्रीम रैंक रैंक पुशिंग करते हो, अगर आप हमारा एक्सट्रीम गेम प्ले करते हो कि आपको लास्ट जोन्स के अंदर सर्वाइव करना है, आउटर जोन्स में सर्वाइव करना है, टीम को बैकअप देना है, ये रोल काफी आपके काम आने वाला है। और मैं एक्चुअल में बताऊं तो इस चीज का हमने बहुत अच्छे से यूज देखा। अभी हमारा रिसेंटली चल रहा है यहाँ पे सर्वाइवल शोडाउन, जिसके अंदर टीम देसी छोरा के रेकर बोल्ट, एक छोटी सी क्लिप आप ये देखिए सबसे पहले।
और यहाँ पे क्या बूया हो चुका है, सवाल ये बहुत बड़ा है। देसी छोरा, what, wait a second, रेकर जोन के इतने ज्यादा बाहर जाकर के अगेन अपनी टीम को, व्हाट, ये क्या है, यहाँ पे पूरा पूरा गेम पलट गया। अभी भी देसी छोरा के एक और प्लेयर होने वाले शायद से गेम के अंदर। रेकर बोल्ट अभी भी जोन के बाहर हील बैटल करने का ट्राई कर रहे हैं। ओ my God, चल क्या रहा है, देसी छोरा इतना ज्यादा जोन के बाहर, अभी भी हील बैटल।
जी हाँ, जिस तरीके से रेकर बोल्ट ने प्ले करा, अल्टीमेटली इन्होंने दो दिनों के अंदर अपनी टीम को मेरे ख्याल से हंड्रेड ऑफ टाइम्स रिवाइव दिया होगा। हंड्रेड ऑफ टाइम्स इनका रिवाइवल था। और इनके एबिलिटीज, इनका स्किल स्लॉट, इनका यहाँ पे लोड आउट, इनका पैट स्किल, सभी चीजें कुछ ऐसे करके बन के आ रहा है कि ये अल्टीमेटली एक मेडिक नहीं है। मेडिक का रोल बहुत अलग होता है, ये मेडिक नहीं है, ये सेवियर है, ये एक हमारे रिवाइवर है, ये अल्टीमेटली उस रोल पे खेल रहे हैं। और थोड़ा सा इसकी वजह से फायर पावर तो टीम का कमजोर हो गया है, पर अल्टीमेटली आप ये देखो कि करंट मेटा को ये बिल्कुल फेवर कर रहा है। देखिए करंट मेटा है क्या, सबसे पहले मैं एक्सप्लेन कर देता हूं तीन पॉइंट्स के अंदर। सबसे पहली चीज है, करंट मेटा के अंदर आपको अनलिमिटेड लूट मिलती है। ग्राउंड लूट बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है इस पैच अपडेट, पिछले पैच अपडेट के बाद, और आप देखोगे ग्राउंड लूट बहुत ही ज्यादा है गेम के अंदर। सेकंड चीज ये है कि भाई आपके पास कोई भी ऐसी चीज बची नहीं है गेम के अंदर जिसको आप कॉइन मेटा के अंदर परचेज ना कर सकते। करंट मेटा हमारा कॉइन मेटा चल रहा है और आप उसके अंदर यहाँ पे बहुत अच्छे से परचेज कर सकते हो। थर्ड चीज ये है कि रिवाइवल का मेटा है, ये तो कब से चलता हुआ आ रहा है और रिवाइवल को गरेना फ्री फायर कम करने की बजाय बढ़ाती जा रही है, अलग अलग मौके क्रिएट करे रिवाइव करने के, जिसकी वजह से ये जो नया रोल है सेवियर और रिवाइवर, ये बहुत अच्छे से एक्सप्लॉइट भी हो रहा है। अब देखिए रेकर जैसे और प्लेयर जब आएंगे वो एक्सप्लॉइट करेंगे और आपको पता होना चाहिए कि ऐसे में आप भी इस चीज का कैसे फायदा उठा सकते हो। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं रेकर का ही। रेकर ने किन एबिलिटीज का सबसे पहले यूज किया, सबसे पहले उसके बारे में बात करते हैं। रेकर ने सबसे पहले चीज यूज करी सूजी। अगर आप यहाँ पे किसी को मार्क्ड एनिमी को किल करोगे तो आपको हंड्रेड कॉइन एक्स्ट्रा मिलेंगे। आपके टीममेट्स किसी एक्साइन टारगेट पे किल करेंगे तो उनको टू हंड्रेड कॉइन्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। आपको अगर किसी कॉइन मशीन पे जाओगे तो दो सौ की जगह तीन सौ कॉइन मिलेंगे। ये बहुत काम की चीज होने वाली है। सेकंड स्किल उन्होंने यूज करी मीसा की। अब आपको पता है कि वो व्हीकल में बार बार घूम रहे थे और आउटर स्किट्स पे घूम रहे थे, तो यहाँ पे मीसा के साथ उनको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिला। थर्ड उन्होंने यूज करा मैक्सिम का। मैक्सिम क्या करता है, आपकी मेडिकेट और मशरूम का जो कंजम्पशन की स्पीड होती है वो बढ़ा देता है, तो जोन के बाहर आपको जल्दी जल्दी हेल्थ मिलेगी। और थर्ड चीज उन्होंने यूज करी है ओलिविया। अगर आपने पैच अप नोट्स को ढंग से फॉलो अप लिया है तो आपको पता है कि ओलिविया को इस टाइम में बहुत स्ट्रॉन्ग कर दिया गया है। रिवाइवल करते हैं, खुद को मेडिकेट करते हैं, हील बैटल करते हैं जोन के बाहर। तो उसमें उन्होंने एक और चीज ऐसी ऐड कर दी भाई जिससे पूरा पूरा गेम ही पलट गया। उन्होंने यूज करा हमारे मोनी पेट को।
अब मोनीपेट क्या करता है, जब भी आप कोई भी हमारा इंटरेक्टिव कोड काउंटडाउन करते हो, जैसे मेडिकेट, मशरूम, ऐसा कुछ करते हो आप, रिपेयर किट, तो आप पे जो डैमेज होता है वो तीस परसेंट कम पड़ता है। तो फॉर एन एग्जांपल जोन के बाहर बहुत एक्सट्रीम डैमेज पड़ रहा है, यहाँ पे भाई चालीस एचपी पर सेकंड के हिसाब से आपका एचपी खा रहा है, चालीस एचपी पर सेकंड, पर फिर भी आपके पास मोनीपेट है, आप लगातार हील बैटल कर रहे हो, हील बैटल कर रहे हो, हील बैटल कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। मतलब अगर, अगर आप वॉर चेस्ट के पास आपके पास कॉइन्स है और आप लगातार मेडिकेट्स लेते जा रहे हो और अगर आप लगातार हीलिंग कर रहे हो, आपके ऊपर बहुत कम डैमेज पड़ेगा। और अगर आप पे डैमेज भी पड़ेगा तो आपने जो स्किल्स पहले से लगा रखे हो, ओलिविया, मैक्सिम, इनकी मदद से आपकी हीलिंग बहुत फास्ट होने वाली है। ये बहुत काम की चीज होने वाली है जो उन्होंने करी। और अल्टीमेटली इससे भी बड़ी चीज इन्होंने अपने लोड आउट के अंदर करी। इन्होंने लोड आउट में यूज करा हमारे सीक्रेट क्लू को। अब सीक्रेट क्लू को बहुत कम लोग यूज करते हैं, पर रिसेंटली मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रहा था और मुझे पता चला कि सीक्रेट क्लू बहुत काम की चीज है। देखिए, अगर आप असाइन लोकेशन पे जाओगे तो आपको छह सौ कॉइन मिलेंगे, आपको व्हीकल मतलब वेपन मिलेगा, आपको अपग्रेडेबल वेपन वेपन मिलता है, काफी सारे अदर अटैचमेंट्स और काफी सारी मेडिकल डेडिकेट चीजें भी मिलती है। तो ये काफी काम की चीज है। अगर आप अल्टीमेटली आपके पास लूट नहीं है और अगर आप चाहो तो इस सीक्रेट क्लू का फायदा उठा करके और इन जो एबिलिटीज का यूज करा है रेकर बोल्ट ने, इसके साथ आप जोन के एक्सट्रीम एजेस में, मतलब जो आउटर स्कर्ट्स है, आउटर बाउंड्रीज है, वहां पे जाकर के अपनी लूट पूरी कर सकते हो। कुछ इस तरीके से बनाया है इस स्किल को, पूरा पूरा इस पूरे पूरे कॉम्बिनेशन को यहाँ पे रेकर बोल्ट ने, जो मुझे बहुत इंप्रेसिव लगा। और जब मैंने इसको ब्रेक डाउन करा मुझे लगा कि हाँ एक्चुअल में ये चीजें शेयर करनी चाहिए। पर अल्टीमेटली एक ऐसा प्लेयर जो टीम को बार बार खड़ा कर रहा है और लास्ट जोन्स तक पहुंचा रहा है, तो उससे टूर्नामेंट्स में आपको एक्सट्रीम बेनिफिट मिलेगा, स्पेशली इन टूर्नामेंट्स आपको एक्सट्रीम बेनिफिट मिलेगा। और दूसरी चीज ये है कि भाई यहाँ पे अगर आप रैंक पुशिंग कर रहे हो उसमें तो फिर आपके बल्ले बल्ले, पर बात यही है कि फिर अगर आपके लास्ट जोन चलने और आपके टीममेट्स अगर रिवाइव भी हो गए तो फिर वो नीचे उतरते टाइम पे इजी टारगेट बन जाएंगे आसमान के ऊपर। पर हाँ, अगर वो किसी भी तरीके से लूट ले लेते हैं और सेफ्टी के साथ उतर जाते हैं और आप फिर भी जोन के अंदर आ सकते हो, मतलब अगर लास्ट सेकंड लास्ट जोन है, लास्ट जोन भी है, फिर भी आप जोन के अंदर इजीली एंट्री मार सकते हो अगर आपके पास रेकर बोल्ट की जैसी एबिलिटी है। That's what I am saying कि एक नई एबिलिटी, एक नया रोल क्रिएट हो रहा है फ्री फायर के अंदर, and you should try this role, क्योंकि ये रोल बहुत लोग एक्सप्लॉइट करेंगे, बहुत लोग फायदा उठाएंगे इन इजी रैंक पुश और इन इजी TOURNAMENT पॉइंट बूस्ट, तो उसमें आपको फायदा मिलने वाला है और होपफुली आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा एक टीम और है जिन्होंने बहुत इंप्रेसिव एबिलिटीज़ का यूज़ करा था, उसके बारे में हम लोग आने वाली वीडियोस में बात करेंगे एंड उसमें समझेंगे, ब्रेकडाउन करेंगे कि बड़ी टीम्स किन स्ट्रेटेजीज और किन स्किल स्लॉट्स का यूज़ करती है ताकि उनका जो गेम प्ले है वो हम नॉर्मल प्लेयर से ज़्यादा अच्छा आता है। खेलते तो हम भी हैं वो भी हैं, पर उनका गेम प्ले क्यों अच्छा है और हमारा क्यों थोड़ा लैक करता है, ये सारी चीज़ों को हम लोग आने वाली वीडियोस में और अच्छे से ब्रेक डाउन करेंगे। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर पहली बार तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then take care, bye bye और टाटा।